हमारी इस एंटरटेनमेंट वाली पार्टी से आ रही है आप सबके लिए एक और एंटरटेनमेंट की गुड न्यूज़। अब लेकर चल रहे हैं हम आपको आपकी फेवरेट शो tarak mehta ka ulta chashmah के सोढ़ी जी यानी बलविंदर सिंह सूरी के पास, जिनके साथ हमारी टीम saas bahu aur betiyaan कर रही है एक डे आउट, और इस डे आउट में हुआ है बहुत कुछ फन एंड एक्साइटिंग। लेकर चलते हैं आपको सीधा इनके पास।
सोढ़ी पाजी की रियल दुनिया, बलविंदर सूरी संग एक दिन। जी हाँ, ये है tarak mehta ka ulta chashma के सोढ़ी यानी कि बलविंदर सूरी। भाई सीरियल में तो है ये मस्त मौला और सबको हंसाते रहते हैं, और रियल लाइफ में भी ये ऐसे ही है। भाई पंजाबी है तो मस्त मौला तो होंगे ही ना। और आज saas bahu aur betiyaan पहुंच गया है सोढ़ी के रियल घर पर। भाई अब तक आपने इन्हें सीरियल में देखा होगा, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे इनकी रियल लाइफ कि रियल लाइफ में सोढ़ी कैसे हैं, कैसा है उनका दिनचर्या, उनके घर की सैर करेंगे, उनकी हॉबीज और फिटनेस के बारे में जानेंगे। यानी आज सोढ़ी पाजी यानी कि बलविंदर सूरी संग करेंगे डे आउट। तो चलिए उनके घर बिताने ये मस्ती भरा दिन।
सास बहू बेटे आज पहुंच चुका है tarak mehta के सोढ़ी घर पे। देखते हैं इनकी जो दिन की शुरुआत है किस तरह होती है। भाई शो में तो हमने देखा बहुत ही एनर्जी में रहते हैं, तो चलिए देखते हैं।
<laughs> आओ जी आओ, welcome saas bahu aur betiyaan जी। जी आया नु, जी आया नु, आओ जी आओ।
भाई सवेरे सवेरे हम पहुंच गए सोढ़ी यानी कि बलविंदर के घर पर, और वो तैयारी शैयारी में लगे थे। ऐसे में वो पगड़ी बांध रहे थे और saas bahu aur betiyaan के रिपोर्टर ने की पगड़ी बांधने में उनकी हेल्प।
शो में हमने आपको बहुत एनर्जी में देखा है, तो घर में कैसे भैया? घर में भी सेम ही एनर्जी है।
<laughs> भाई एनर्जी तो सरदारों की शान है, वो जान है, और ये सरदार असरदार है।
जी
<laughs> अब आ ही गए हो तो जरा मेरी हेल्प करा दो यार, पगड़ी ठपवा दो। <laughs> आओ जी आओ, हेलो जी, <laughs> पढ़ो एनो एथे रखो।
जी।
जैसे कि आप देख रहे हैं ये हमारा घर है, इसे मंदिर भी कहते हैं, स्वर्ग भी कहते हैं। And this is my dream house, as you can see the view from my window. ये सब चीज़ें जो हैं वाहिगुरु जी की बख्शीश है, ये ऊपर वाले की देन है। हम तो मेहनत करते हैं पर आशीर्वाद और उनका वो क्या कहते हैं ना, I am not happy, it is God's way to be more generous towards me. <laughs> आइए कम कम भाई। खालसा मेरो रूप है खास, खालसे में मैं करो निवास। ये हमारे बाबा जी की क्या कहते हैं बानी है कि पगड़ी बांधने से ना खालसे का रूप खिल जाता है, उसको स्वरूप मिल जाता है। हैं, सवा लाख से एक लड़ाऊं तभी गोविंद सिंह नाम कहलाऊं, ये वो स्वरूप है उनका। तो हमारी दिन की शुरुआत होती है, नहाया धोया, पगड़ी ठपाई और पगड़ी बांध के तैयार हो गए भाई दिन की शुरुआत करने के लिए।
भाई सोढ़ी पाजी तैयार हैं और अब वो अपने आशियाने की सैर करवाएंगे। आपको बता दें कि बलविंदर अपने परिवार वालों के साथ हाल ही में इस घर में शिफ्ट हुए हैं और इस घर को उनके बेटे, उनकी बीवी, मम्मी पापा ने बड़े ही प्यार से और दिल से सजाया है। तो आइए करते हैं उनके होम स्वीट होम की सैर।
ये छोटा सा बेडरूम है और ये आप देख रहे हैं जो सेल्फ इल्यूमिनेटेड मिरर है, यहाँ हम अक्सर तैयार हुआ करते हैं। हाँ जी हाँ। और उसके बाद ये जब भी हम खुश होते हैं या बरसातों में ख़ास करके यहाँ कॉफ़ी का मग लेके बैठते हैं और ये इत्मीनान से व्यू एंजॉय करते हैं। यहाँ से दूर दूर तक मतलब खाली है, वीरान है, मस्त है, क्योंकि बॉम्बे शहर लोग कहते हैं कि इमारतें हैं इमारतें हैं, लेकिन अगर आप देखें तो थोड़ी सी ब्लेसिंग्स हमारी तरफ ऊपर वाले की ज़्यादा है कि यहाँ इमारतें बिल्कुल ही नहीं हैं <laughs> दूर दूर तक। That's the kind of skyline that we enjoy during monsoon and uh, it's a beautiful, I think God is kind, <laughs> God is kind enough. ये तस्वीर किसी फ़ैन ने बनाई थी और हमें गिफ्ट भेजी है। It is so sweet, I think it is out of coffee beans. वो कॉफ़ी से उन्होंने ये कलाकारी चित्रकारी की है और इसकी डिटेलिंग इतनी प्यारी है, इतनी प्यारी है कि हम खुद आ, अपने आप को देखकर बहुत इम्प्रेस होते हैं कि अरे वाह, ये सरदार तो बड़ा खूबसूरत है। <laughs> कहते हैं ना, घर दीवारों से नहीं बनता, परिवार से बनता है। तो हमारा तो यही मानना है। हमारा परिवार हमारे साथ रहता है, हमारे मम्मी पापा हमारे साथ रहते हैं, मेरा बेटा फतेह वो हमारे साथ रहता है। तो बस घर है जो दीवारों से नहीं परिवार से बनता है, ये बात बिल्कुल सच है। You know, मकान दीवारों से बनते हैं, लेकिन जो घर है ना वो परिवार से बनता है, है? आइए, अरे प्लीज़ कम। अब ये सुबह का टाइम है तो सुबह के टाइम पे ये सामने हमारी जननी यानी कि हमारी माता जी बैठी हैं, और ये देखिए थोड़ी सी लाइट कर देते हैं, और ये है हमारी मम्मी मनबीर कौर सूरी, और ये है सास बहू और बेटियां। इनकी टीम आई है हमारे परिवार वालों से मिलने, हमारे घर वालों से मिलने। अभी ये हमारी माता जी थी और ये हमारे डैडी हैं जो अभी एक्सरसाइज कर रहे हैं सुबह के टाइम पे, ज़रा वर्जिश चल रही है इनकी। और ये इनका छोटा सा एक तरह का है ना गुरुद्वारा मंदिर जो भी कहो, इतना प्यारा, इतना सुकून। ये हमारे दादा दादाजी हैं, और यहाँ से भी देखेंगे तो इनके भी व्यू जो है बिल्कुल इन्फिनिटी व्यू है। हाँ, ये मेरे डैडी की चॉइस है और इनको बड़ा प्यारा लगता है। उनके आँख खुलते ही उन्हें सामने अपने माता पिता और हमारे रब जी दिख जाएं तो उनका तो दिन <laughs> बस बस वो गुरु गोबिंद सिंह जी और गुरु नानक देव जी और हमारे ग्यारह पातशाही मतलब गुरु ग्रंथ साहब जी सब। तो ये इनकी तरीके का है। ये तो not to miss वाला है भाई। ये देखिए, since nineteen sixty eight my mom and dad. <laughs> तो आइए, बाकी ये थोड़ा सा हमारा जहाँ से हमारा क्या बोलते हैं पालन पोषण जिसे कहते हैं किचन, तो ये किचन है। और ये आप देख सकते हैं इस तरफ, ये आप आते जाते हुए भी हम रब जी को thank you बोल के जाते हैं, और आते हैं तो thank you बोल के आते हैं कि भाई हमें सेफ वापस ले आए। अभी ये घर बनाया है हमने, कुछ साल भर ही हुआ है हमें यहाँ शिफ्ट होके। तो यहाँ की एक एक चीज़ जो है, एक एक कोना जो है, ये परिवार के जितने भी सदस्य थे हमारे चार पांच मेंबर्स, यानी कि डैडी है, मम्मी है, मेरा बेटा है जो इस समय सो रहा है, फतेह है, मेरी वाइफ है, तो हम लोग सब ने इकट्ठे बैठ के ये जो डिटेलिंग है छोटी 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 छोटी, ये सब आ, मतलब सबके इनपुट्स हैं। तो यहाँ क्या होगा वहाँ क्या होगा, ये सब बैठ के हम डिस्कस करके डिसाइड करके ये बनाए हैं सब चीज़ें।
Uh, मेरे बेटे का थोड़ा सा हाथ ज़्यादा है, कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है, क्योंकि वो फोटोग्राफर है। He is into food photography, तो उन्हें कलर का सेंस ज़्यादा है, तो हम उनसे ज़्यादा रेफरेंसेस लेते हैं। And he had a good choice and good taste, and I can see it has turn out to be a very elegant and presentable and very warm, soothing type of atmosphere. ये पूरी वॉल जो है ये आप देख सकते हैं लकड़ी का काम है, कारीगरी का काम है। और ये क्या हमारा सेंस नहीं है ये सब डिटेलिंग का, बट जो आज की जनरेशन है ना, इनको बड़ा इंटरेस्ट होता है, और क्योंकि इनके पास पिंटरेस्ट होता है <laughs> तो रेफरेंसेस जो हैं इन्होंने बड़े बढ़िया उठाए। और लेकिन जो हमारे कारीगर हैं, हमारे मिस्त्री हैं, जो कारपेंटर हैं, वो हमारे घर के जैसे फैमिली डॉक्टर होता है वैसे फैमिली कारपेंटर है हमारा। तो उन्होंने ये छः महीने से आठ महीने लगा के ना कोविड के टाइम पे ये घर को, अब ये आप देखेंगे दरवाजे की डिटेलिंग देखेंगे ना आप, तो ये भी एक दरवाज़ा बनने में कुछ पंद्रह दिन लगे। ये दरवाज़ा और ये दरवाज़ा बनने में पंद्रह दिन लगे। ये टीवी के बगल में जो आप वॉल आर्किड देख रहे हैं, ये एक एक लकड़ी को लैमिनेट करके लगा के किया गया है ये काम। तो घर तो क्या कहते हैं ना, एक ही बार बनता है। ये मरीन वॉच बोलते हैं इसको, ये मरीन वॉच है और ये हमारा डुअल पर्पस सॉल्व करती है। ए तो जो भी वहाँ बैठा हो उनको भी घड़ी दिखती है, और क्योंकि ये डुअल है, इस तरफ से भी है, तो वहाँ से आने जाने वालों को भी घड़ी दिखती है। और ये अक्सर बहुत सारे घरों में आपको ये ऐसे ही नज़र आएगी। हम जिस इंडस्ट्री को बिलोंग करते हैं वो है शो बिज़नेस, और शो बिज़नेस में आप जब तक दिखते रहोगे और अच्छे अच्छे दिखते रहोगे तो बिकते रहोगे। <laughs> और फिटनेस वैसे भी यार, फिटनेस तो बहुत ज़रूरी है शरीर के लिए भी और माइंड के लिए भी। तो फिटनेस का हमारा ये सिद्धांत रहा है कि जब भी हम शूट नहीं करते तो प्रिंसिपली एंड विद डिसिप्लिन हमारे इस टावर में जहाँ हम रहते हैं वहीं पे नीचे हमारा एक कम्युनिटी जिम बोलते हैं जिसको, वहाँ पे है। तो अक्सर या तो हम वहाँ जिम में होते हैं या हमारा स्विमिंग पूल है, वहाँ स्विम कर रहे होते हैं। तो वहाँ स्विमिंग भी है, स्टीम भी है, सोना भी है। तो हमें एक्चुअली ऐसा लगता है कि हम तो कहीं रिसोर्ट में ही रह रहे हैं। So when I am not shooting, so then most of the time my life starts morning seven thirty eight I wake up. उसके बाद उठ के नाश्ता करके फ्रेश होके अपना नीचे चले गए, जिम किया जिम किया स्विमिंग किया, जो मन किया किया। वरना वॉक के लिए भी जैसे आपने देखा है कि there is the world is endless, Lokhandwala back road है, वालावंकर गार्डन है। So it is it's beautiful, it's beautiful morning time it is beautiful. सर्दियों में तो खास करके बहुत मज़ा आता है। So I prefer walking and I walk, मतलब दस हज़ार बारह हज़ार स्टेप्स चल ही लेता हूँ, किसी तरह कोशिश करता हूँ जब शूट नहीं कर रहा होता हूँ। एंड उसके अलावा दिनचर्या होता है।
अक्सर मैं शूट नहीं करता हूँ तो क्या करता हूँ, मुझे ना नर्सरी यानी कि गार्डनिंग का बड़ा शौक़ है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे, ये देखिए, चाहे छोटा ही है बट ये मेरा शौक़ भी है और मेरी हॉबी भी एक तरीके की गार्डनिंग। तो मैं आ, ये सब चीज़ें अपने शौक़ से, मतलब this you know they are stress busters. जैसे लोग पेट पालते हैं, जैसे लोग हॉबीज़ पालते हैं, वैसे मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ से कुछ ना कुछ छोटी मोटी लाइव, मुझे ना लाइव प्लांटेशन का ज़्यादा शौक़ है। पर जैसे आप देख सकते हैं यहाँ सनलाइट की थोड़ी दिक्कत है, तो इसीलिए हम मिक्स मैच करके, जैसे कि ये आर्टिफिशियल है तो ये रियल है, तो वो आर्टिफिशियल है तो वो रियल है, ऐसे मिक्स मैच करके हमने अपना एक छोटा सा गार्डन बनाया है।
भाई बलविंदर अपनी फिटनेस का खासा ध्यान रखते हैं और ऐसे में वो हर दिन करते हैं एक्सरसाइज और जिम भी करते हैं। तो चलिए आज चलते हैं बलविंदर के इस फिटनेस सेशन को देखने के लिए कि आखिरकार क्या है उनकी फिट बॉडी का राज।
हाँ जी, तो here I am with you, look at this. So this is the place जिसको हम स्विमिंग पूल कहते हैं क्योंकि इसमें पानी है। <laughs> तो अक्सर ऐसा है कि जब हम शूट नहीं कर रहे होते तो हम क्या कर रहे होते हैं, तो ये स्विमिंग पूल जो है ये अक्सर हम यूज़ करते हैं। और हमारे दोस्त हैं यहाँ पे, चैट ग्रुप है, जब मैसेज डाल दो तो कम से कम दो पांच लोग तो आ ही जाते हैं, तो बड़ा मज़ा आता है। यहाँ पे हम कभी वॉलीबॉल खेल लेते हैं, पूल वॉलीबॉल खेल लेते हैं, कभी कुछ एक्टिविटी पूल में कर लेते हैं, जिससे कि हमें एक तो स्ट्रेस बस्टर होता है, दूसरा आपकी जो हर बार एक्सरसाइज करना या वॉक करने से एक अलग तरीके का एक्सरसाइज आपको पूल में मिल जाता है। कभी कभी वाटर योगा भी कर लेते हैं और कभी कभी हम पकड़म पकड़ी खेलते हैं, तो पानी के अंदर जो एनर्जी लगती है वो एक अलग तरीके का आपका एनर्जी या आपकी जो एक्सरसाइज करने का तरीका है। आप देखेंगे यहाँ पे इतनी ब्यूटीफुल ये जो माहौल है, पूरा एनक्लोजर ऑफ ग्रीनरी है, तो वो एक कॉर्नर है जहाँ अक्सर सुबह में धूप बहुत बेहतरीन होती है, वहाँ लोग योगा मैट डालते हैं, योगा करते हैं। मैं भी योगा करता हूँ because I believe कि meditation can actually get you out of lot of things. Depression बोल लो या आपका मेंटल हेल्थ बोल लो या आपका कंसंट्रेशन uh, लेवल बोल लो, because I believe meditation से you can control lot of things in your body, your emotions and your thought process, and बहुत ज़रूरी है। बस ये सब चीज़ें जो है ना एक एक्टर के लिए ज़रूरी इसलिए होती है क्योंकि काम पूरा टाइम तो काम नहीं होता। तो समझो महीने में आपने पंद्रह दिन काम कर लिया तो बाकी पंद्रह दिन आप क्या करेंगे, until unless you have a family business जहाँ आप बैठे हैं, पापा को हेल्प कर रहे हैं या किसी और काम में बिजी हैं। टीवी देखोगे, ओ टी टी देख लोगे, कितना देख लोगे आप। तो कहीं ना कहीं आपको अपने शरीर का भी आ, जैसे कि आप देख सकते हैं कि अब एज के हिसाब से गैस करो, वैसे तो आपको गूगल से मिल ही जाएगा, लेकिन आ, <laughs> जितना आप अपने ओबेसिटी को बचा सकते हो, अपने वेट को बचा सकते हो, उतनी आप अपनी बीमारियों को बचा सकते हो, अपने शरीर को तंदुरुस्त रख सकते हो। और आफ्टर कोविड तो ये एक बेसिक रूल बन गया है कि दिन में एक घंटा आप अपने शरीर को दो तो आपका शरीर आपको कम से कम पाँच से दस साल की ज़िंदगी जो है वो एकदम विदाउट मेडिसिन एंड विदाउट बीमारी देगा। आइए आपको अब मैं अपना रूटीन वर्कआउट दिखाता हूँ। This way please, mind the stairs. ये इस तरफ है हमारा स्टीम सोना एरिया है, जहाँ पे हम अक्सर after swim you can just go and relax there. ये हमारा जिम एरिया है, ये है हमारा जिम एरिया। ये हमारे ट्रेनर हैं अखिलेश भाई। सास बहू और बेटियों की तरफ से ये टीम आई है हमारा इंटरव्यू लेने के लिए। तो ये हमारे फिटनेस ट्रेनर हैं, जो ये जो देख रहे हैं आप, ये सब इनकी बदौलत है and he is been very kind to us. Cardio thirty minutes, cycling fifty minutes, जैसे कि हमारे फिटनेस ट्रेनर अखिलेश बताते हैं, हम वैसे फॉलो करते हैं। तो वो आधा घंटा और ये पंद्रह मिनट, उसके बाद वेट ट्रेनिंग या फंक्शनल या फिर वो जैसा बोलेंगे। और बस वाइंड अप करने से पहले मैं देखता हूँ पंद्रह बीस मिनट मेडिटेशन वगैरह कर लेता हूँ, योगा कर लेता हूँ, प्राणायाम कर लेता हूँ। अगर कुछ नहीं हुआ तो सूर्य नमस्कार तो एक दस मार ही लेता हूँ।
भाई बलविंदर की दिनचर्या में जिम सेशन के साथ साथ एक और चीज काफी जरूरी है, वो है सब्जी तरकारी खरीदना। भाई ये भी एक आम आदमी की तरह मार्केट जाते हैं, सब्जियां खरीद कर घर लाते हैं।
तो अभी आपने देखा, ये था बलविंदर सिंह सूरी उर्फ रोशन सिंह सोढ़ी का डेली वर्कआउट रूटीन। अब आपको मैं एक ऐसी जगह ले चलता हूँ जहाँ नहीं गया तो मेरा दिन जो है वो अधूरा रह जाता है। तो चलिए मेरे साथ, <laughs> सस्पेंस है। <laughs> चलिए चलिए। बस यही ताज़ी तरकारी, आज मंगल बाज़ार लगा है तो यहाँ तरकारी जैसे आप देख रहे हो, देखो पालक, मेथी, वाह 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 वाह, ओहो गोभी देखो कितनी फ्रेश है।
एक दो।
आ, कितना वजन कितना होगा एक का?
अब वजन करेंगे तब मालूम पड़ेगा।
यार देखो ऐसा दो कि घर से गाली ना पड़े। आज के लिए इतना काफ़ी है। और प्लास्टिक की थैली मत देना बेटा, थैली है मेरे पास, प्लास्टिक नहीं चाहिए। तो प्लास्टिक नो नो है, थैली घर से लेके जाओ और सब्जियां खरीदो, फ्रूट खरीदो, जो भी खरीदना है थैली घर से लेके जाओ।
भाई घर घूम लिया, जिमिंग सेशन हो गया, सब्जी तरकारी भी खरीद ली, अभी एक और चीज बाकी है, तो चलिए शुरू करते हैं ये सफर, क्योंकि आज बलविंदर एक स्पेशल जगह हमें ले जाने वाले हैं।
हाँ जी बाबियो की हालचाल। अभी आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये कपड़े क्यों बदल लिए हैं। भाई इस सवाल का जवाब तो मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ कि जहाँ जाए बगैर मेरा दिन अधूरा रहता है या दिन की शुरुआत पूरी तरह से नहीं हो पाती। तो आइए आपको ले चलता हूँ वही जगह जहाँ से मैं अपनी सच्चे दिल से, सच्चे मन से दिन की शुरुआत करता हूँ।
भाई सफर के दौरान बलविंदर ने बताया अपना करियर नामा, कैसे उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। तो बलविंदर सिंह सूरी ने बताया उनके शुरुआत से लेकर tarak mehta ka ulta chashma में रोशन सिंह सोढ़ी तक की कहानी, क्योंकि एक्टर होने के साथ साथ इनमें कई और टैलेंट्स भी हैं।
शुरुआत ऐसे हुई कि हम स्कूल में ना फोक डांस किया करते थे, तो बॉडी में रिदम था, बॉडी में बीट्स थी। और फिर आस्ते आस्ते फोक डांस से कब हम एनुअल डे के प्ले के हिस्से बने, इसका हिस्सा बनना तो एक एक और एक स्टोरी है कि एफ I J C में एडमिशन मिली हमें कॉलेज में, मीठी बाई कॉलेज। जैसे लोग कहते हैं Mithibai college is the world of exposure, और वो बात सही है क्योंकि वहाँ से अजय सर, बॉबी देओल, रवीना टंडन, ऐसे साजिद, ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो वहाँ से निकले। विवेक ओबरॉय, श्रेयस तलपड़े, एकता कपूर, ये सब हमारे बैचमेट्स और क्लासमेट्स रहे हैं। तो वो हमारा प्लेटफॉर्म था जहाँ से हमारे एक्टिंग की शुरुआत हुई। लेकिन देखते ही देखते एक्टिंग का प्रोफेशन में बदल गया, वो हॉबी, वो शौक़ कैसे हमारा इनकम जनरेटर बन गया हमें पता ही नहीं चला। लेकिन हाँ, उसके हमें ना घर से विरोध बहुत था, क्योंकि उस ज़माने में एक्टिंग मतलब भांडगिरी, ये एक वर्ड है जो पंजाबी में यूज़ किया जाता है। और हमारे घर वाले भी आ, बहुत ही अगेंस्ट थे कि भाई कोई बिज़नेस, उनके लिए बिज़नेस बिज़नेस होता है और एक्टिंग वगैरह तो यार ठीक है, एक्टिंग करते हो और क्या करोगे आप एक्टिंग के अलावा। लेकिन विद टाइम, जैसे मुझे तीस साल हो गए, नाइन्टी थ्री में कैंपस आया था, ninety three ninety four Zee was launched and Campus was launched with बनेगी अपनी बात, अगर आपको याद होगा, तारा बनेगी अपनी बात, और ऐसे पांच शोज़ लॉन्च हुए थे। कैंपस लॉन्च हुआ था, संजीव भट्टाचार्य जी उसके प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे। तो वो हमारी ज़िंदगी की शुरुआत थी नाइन्टी थ्री। तो आज ट्वेंटी थ्री है, तो आप समझ लीजिए थर्टी इयर्स इंडस्ट्री में बिना बिजनेस के एक सरदार, वो भी अनकट, पूरा सजा जिसको हम कहते हैं कि <clears throat> पूरी रेत रखी हुई। यूजुअली लोग इंडस्ट्री में आते हैं तो आ, ये सब चीज़ें जो इग्नोर कर जाते हैं, बाल ट्रिम कर लेते हैं, दाढ़ी ट्रिम कर लेते हैं। लेकिन जैसे कि आप देखेंगे या आपने देखा कि हमारे घर में भगवान का प्रकाश, भगवान जी की जो वातावरण में आप देखें, वहाँ हमें ये संस्कार दिए गए हैं कि जो अपनी रूप को, स्वरूप को नहीं संभाल सकता वो ज़िंदगी में अपने आप को या अपने परिवार को कैसे संभालेगा। तो बस वो स्वरूप है जो आज मुझे तीस साल इस इंडस्ट्री में आज भी खड़े, मतलब मैं मैं बहुत फ़ख्र से और बहुत वट से कह सकता हूँ कि इसी लुक में मैंने तीस साल इंडस्ट्री में निकाले हैं, जिसके अंदर मेरी दस फिल्में, जैसे बड़ी फिल्मों में तीन नाम तो मैं इसे ले लूँ, दिल तो पागल है नाइन्टी सेवन में, उसके बाद इंडियन सनी जी के साथ, उसके बाद बादल बॉबी जी के साथ, उसके बाद कहीं प्यार ना हो जाए सलमान भाई के साथ, फिर पिंजर मनोज बाजपेयी जी के साथ, ऐसे कम से कम दस फिल्में। और एक्टिंग में मैंने टीवी में कम से कम ढाई हज़ार से ज़्यादा एपिसोड्स किए हैं, जिसमें डीडी से लेके प्राइवेट चैनल से लेके सब कुछ इन्वॉल्व है। थिएटर, क्योंकि हमारा खुद का प्रोडक्शन हाउस था, मेरा और परितोष का idea is the entertainment company, उसमें हमारे बीस प्रोडक्शन हुए हैं प्ले में, जिसके हम प्रोड्यूसर, राइटर, डायरेक्टर होते थे। मैंने as a creative director three thousand episodes किए हैं for Sab T V and other channels. Sab T V के ज़्यादा हैं क्योंकि उसमें श्री आदि मानव, सजन रे झूठ मत बोलो, बड़ी दूर से आए हैं, आर के लक्ष्मण की दुनिया, आ, मतलब कि ऐसे अब तो नाम भी मैं भूलने लग गया हूँ। तो तारक भी हमने कुछ महीने as creative adviser, creative यानी आसिफ जी को हेल्प किए उसके अंदर उस शो में। I think उसी का हमें फल स्वरूप ये रूप मिला रोशन सिंह सोढी का। आसिफ भाई was really very very nice person that he gave us this opportunity and uh, I really feel blessed for being the part of Tarak Mehta Ka Ooltah Chashmah. Thank you. उसके बाद ऑल the best film हमने स्टोरी स्क्रीन प्ले लिखा है, तो फिल्में भी अभी हम अगला फ्रेंचाइजी जो है धमाल का, यानी कि फोर्थ फ्रेंचाइजी, उसके ऊपर काम चल रहा है, तो may be very short time वो अनाउंसमेंट भी होगी। So actually Waheguru ji has been very kind to me.
तो भाई बातें करते करते हम पहुंच गए हैं बलविंदर की इस खास जगह पर जो कि है गुरुद्वारा।
हाँ जी, तो पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि किसी भी खालसे का यानी कि मेरा भी दिन अधूरा रहता है जब तक हम यहाँ नहीं आते। तो ये वो जगह है जहाँ से मैं अक्सर अपने काम पे जाने से पहले या दिन की शुरुआत करने से पहले आता हूँ। तो आइए मेरे साथ, मैं आपको भी दर्शन कराता हूँ हमारे परम पिता हमारे श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के दर्शन। प्लीज़ कम।
तो देखा आपने कैसी है सोढ़ी यानी कि बलविंदर सिंह सूरी की रियल दुनिया। उम्मीद है आपने सोढ़ी के बारे में बहुत सारी बातें जानी होंगी और हम तो यही कहेंगे कि बलविंदर यूं ही आप सबका मनोरंजन करते रहें और आप सबको हंसाते रहें।
I feel complete. क्या कहते हैं ना कि अंदर से मन को ऐसा सुकून, ऐसी शांति मिलती है, ऐसा लगता है कि कोई है आपकी ज़िंदगी में जो आपको भी देख रहा है और आपकी भी देखभाल कर रहा है। क्योंकि मैं मानता हूँ कि समुंदर में, पहाड़ों में, जंगलों में जहाँ भी प्राणी हैं वहाँ जीव है, वहाँ खाना तो उनको मिल ही रहा है। मतलब जब ऊपर वाले ने पेट दिया है तो खाना भी देगा वो, मैं ऐसा मानता हूँ। बाकी ज़रिया बदलते हैं, लोग बदलते हैं, आपको किसी और प्रोडक्शन हाउस से सैलरी आती है, किसी और प्रोडक्शन हाउस से प्रोफेशनल फीस आती है, पर देने वाला तो वो है। बाकी सब माध्यम है, ज़रिया है। मेरी एक इंग्लिश में सेइंग है, फ्रेज है, I am not happy, it is his way of being more generous to me. स्वस्थ रहो, मस्त रहो, तंदुरुस्त रहो और तारक मेहता देखते रहो, क्योंकि आप हैं तो हम हैं। <laughs> tarak mehta ka ulta chashma। <laughs> Thank you.
Mumbai से विशाल शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
आज के लिए तो ये पार्टी हो जाएगी खत्म, लेकिन एंटरटेनमेंट की गुड न्यूज़ का सिलसिला नहीं होगा आपके लिए कभी भी खत्म। फिर हाजिर होंगे हम आपके लिए लेकर एंटरटेनमेंट की गुड न्यूज़ का एक नया एपिसोड कल सेम टाइम सेम जगह, ओनली ऑन saas bahu aur betiyaan. और अब तो आप समझ ही गए हैं बिल्कुल अच्छी तरह कि एंटरटेनमेंट के ट्वेंटी फोर सेवन अपडेट के लिए आपको क्या करना है। आप हमें फॉलो कीजिए ऑन Instagram, लाइक कीजिए on Facebook and subscribe our YouTube channel saas bahu aur betiyaan.